नमस्कार, लोकसभा चुनावों के बीच परिचर्चा में हमारे साथ रुपेश जी जुड़े हुए हैं और रुपेश जी से आज हम लोग जानेंगे बदायूं सीट के बारे में। क्या है वहां का गणित, kaun jeet raha hai, किसकी स्थिति है मजबूत, कौन फतेह करेगा वहां का किला। तो बहुत बहुत स्वागत है रुपेश जी और चलते हैं हम लोग परिचर्चा में बदायूं के बारे में।
धन्यवाद राजेश जी, और आपके दर्शकों को भी बहुत बहुत स्वागत। और आपने जो आज सीट, अ, लोकसभा सीट का जो चुनाव किया है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण और ज़बरदस्त सीट है यूपी के अगर परिप्रेक्ष्य में बात करें तो। और ये बहुत ही एक तरह से हॉट सीट है इस बार लोकसभा के चुनाव में। और हॉट होने के कारण जो है इसमें जैसे सपा है वैसे ही भाजपा है, दोनों के तरफ से इस सीट को बहुत ही हॉट सीट एक बनाया गया है। अगर हम बात करें यहाँ के कैंडिडेट की, तो आपको पता होगा या सर्वविदित है ये कि सबसे पहले यहाँ से समाजवादी पार्टी ने जो कैंडिडेट, अ, दिया था वो उत्तर प्रदेश के पूर्व मंत्री और समाजवादी पार्टी के चाचा जी शिवपाल यादव को यहाँ से टिकट दिया था। लेकिन शिवपाल यादव जसवंत नगर से अभी विधायक हैं और समाजवादी पार्टी में उनकी आंतरिक कई सारी चीज़ें चल रही थी और उन्होंने इस मौके का फ़ायदा उठाकर देख, अ, फ़ायदा उठा करके उन्होंने क्या किया, अपने बेटे के लॉन्च कर दिया। इस बार अखिलेश यादव से उसके लिए तनातनी हुई, उसके बावजूद भी उन्होंने इस बात में कामयाबी हासिल कर ली कि उन्होंने अपने बेटे को टिकट दिला दिया। पहले उनको टिकट मिला शिवपाल यादव को, उसके बाद से उन्होंने अपने बेटे को टिकट दिला दिया आदित्य यादव को। और इस बार मैदान में सपा के तरफ से या इंडिया अलायंस के तरफ से आदित्य यादव कंटेस्ट कर रहे हैं, जबकि भाजपा के तरफ से एक पूर्व मंत्री और यूपी के बहुत बड़े चेहरा स्वामी प्रसाद मौर्य की बेटी संघमित्रा मौर्य पिछली बार यहाँ से चुनाव लड़ी थी और जीती थी। लेकिन इस बार जो भी स्वामी प्रसाद मौर्य के साथ भारतीय जनता पार्टी का जो हुआ और उसके बाद से उनकी बेटी ने उनकी जो साथ दिया, तो उनका भी टिकट इस बार भाजपा की तरफ से कट गया। और भाजपा ने इस बार एक ऐसे कैंडिडेट का चुनाव किया है जो भाजपा के कैडेट कैंडिडेट हैं।
जी, संघमित्रा मौर्य का रुपेश जी बता दूं कि टिकट कटने का आसार बहुत लंबे समय से लग रहा था।
भाजपा के तमाम जी।
जब स्वामी प्रसाद मौर्य बागी बने थे तब से संघमित्रा मौर्य जो है ये उनके साथ खड़ी नजर आई, तो मुझे लगता है कि उसी वजह उसी समय पृष्ठभूमि लिखी गई थी।
जी, जी। जी। जी, और और राजनीति के स्तर पर कभी कई बार होता है कि आपको परिवार और अपनों से भी दूर रहना पड़ता है, क्योंकि आप पार्टी लाइन से बंधे होते हैं। और संघमित्रा मौर्य ने ऐसा नहीं किया, इसका उनको खामियाजा भुगतना पड़ा। फिलहाल भारतीय जनता पार्टी के जो इस समय कैंडिडेट हैं दुर्विजय सिंह शाक्य, वो बहुत ही पढ़े लिखे और एक ईमानदार व्यक्ति के रूप में जाने जाते हैं। भाजपा के तमाम कमेटियों में राज्य स्तर पर काम किया है। उस पूर्व में शिक्षक भी रहे हैं, लॉ की भी डिग्री उन्होंने प्राप्त की है। तो इस प्रकार से उनका जो क्वालिफिकेशन है और यहाँ तक पहुँचने का जो कारण है वो उनकी मेहनत और लगन है, जिसका भारतीय जनता पार्टी ने उनको एक तरह से पुरस्कार या पारितोषिक दिया है। जबकि विपक्षी पार्टी की तरफ से अगर आप देखेंगे तो आदित्य यादव, उनका क्या क्वालिफिकेशन है और क्या कारण है कि उनको टिकट मिला है, ये तो आप सबको पता होगा। वो एक बड़े राज राजनीतिक घराने से आते हैं और वही उनकी इस समय क्वालिफिकेशन है। फिलहाल असल में रिजल्ट क्या होगा वो तो जनता ही बदायूं के चुनेगी, लेकिन इस समय अभी जो समीकरण बता रहा है इसमें कांटे की टक्कर है और कौन जीतेगा कौन हारेगा ये कहना पहले से मुश्किल है। और मेरे मेरा आकलन है, मैं इसको अगर आकलन करता हूँ इस सीट के रिजल्ट के बारे में तो कहीं ना कहीं मैं इसको येलो जोन में इसको रखता हूँ, जहाँ के निर्णय अभी तक हम किसी कंक्लूजन पर नहीं पहुँच पा रहे हैं। और इसके सबसे बड़ी विशेषता ये है, अगर मैं देख रहा था आंकड़ों का ट्रेंड पिछले 2014 और 2019 के, तो 2014 में हुआ यह था सपा बसपा अलग-अलग चुनाव लड़े थे और दोनों का जो परसेंटेज था लगभग लगभग सैंतालीस परसेंट, अगर दोनों को क्लब कर दिया जाए तो वो हो रहा था। 2019 में ये दोनों लोग साथ में लड़े। 2014 में भाजपा यहाँ से लगभग 48 परसेंट का उनको वोट प्रतिशत मिला था। 2019 में भी भाजपा को लगभग लगभग वही 48 परसेंट के आसपास ही मिला। लेकिन जो सबसे ताज्जुब की बात है और आश्चर्य की बात है वो ये कि लोग ये बोल रहे थे कि सपा और बसपा का गठबंधन हुआ है, उनका वोट नहीं जुड़ेगा। लेकिन अगर आंकड़ों को देखें तो लगभग 46.7 के आसपास इन दोनों का वोट मिला था। तो अगर हम ये बात करेंगे तो यहाँ से आंकड़ों को अगर देखते हैं तो सीधे-सीधे ये लगता है, अगर अर्थमेटिक की बात करें तो, कि सपा और बसपा का जो भी वोट था वो आपस में क्लब हुए थे और बीजेपी बहुत ही क्लोज कंटेस्ट में यहाँ से जीती थी, लगभग लगभग ग्यारह बारह हजार के वोटों से पिछली बार। इस बार मुकाबला बहुत कड़ा है और यहाँ के जो जातीय समीकरण है वो बिल्कुल समाजवादी पार्टी के पक्ष में है। एमओआई समीकरण काम करता है। यहाँ का एक सीट गन्नौर है जो संभल डिस्ट्रिक्ट से आता है। तो अभी यहाँ का जो माहौल बना है उसके बाद से जो तीसरी यहाँ पर पार्टी है मायावती के तरफ से जो कैंडिडेट घोषित किया गया है वो है मुस्लिम खान। और मुस्लिम खान भी पूर्व में विधायक रह चुके हैं, उनका भी अच्छा खासा जनाधार माना जाता है। तो भारतीय जनता पार्टी के लिए क्या यहाँ पर मायावती या मुस्लिम खान कुछ कर सकते हैं मुस्लिम वोट को काट करके, ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल जो समीकरण अभी तक बन रहे हैं और वहाँ के जो रुझान आ रहे हैं, कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी का एक अपर एज दिख रहा है।
बहुत बहुत धन्यवाद रुपेश जी, आपने बहुत सटीक विश्लेषण किया है बदायूं सीट के बारे में।